Hello guys, welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो आज की इस वीडियो में हम लोग Jssc je से रिलेटेड अपडेट के बारे में डिस्कस करेंगे और डिटेल्स में डिस्कस करेंगे कि कौन सा डिपार्टमेंट सही रहेगा अगर आपका Jssc je में सिलेक्शन होता है तो। आप जो प्रेफरेंस डाले हैं उसमें से कौन सा डिपार्टमेंट मिल जाएगा तो आप, आपका जो फ्यूचर है वो ब्राइट रहेगा और आपको आगे का प्रिपरेशन नहीं करना पड़ेगा। लेकिन कौन सा डिपार्टमेंट है जो कि आप असिस्टेंट इंजीनियर के लिए या फिर UPSC civil service, JPSC civil service या कोई भी सिविल सर्विसेज या फिर इंजीनियरिंग सर्विसेज की आप प्रिपरेशन कर सकते हैं, कौन सा डिपार्टमेंट का क्या बेनिफिट्स है वो सब हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जब तक हम लोग डिस्कस करेंगे, अभी तक आपने हमारे चैनल engineer mind को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Jssc je का जो एग्जामिनेशन है वो कंप्लीट हो चुका है और अब आंसर की आने वाला है। तो एक बार पहले आंसर की के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो आंसर की कब तक आएगा वो भी हम आप लोगों को बतला देता हूँ कि रिजल्ट और आंसर की, रिजल्ट का तो दिसंबर में आएगा, आंसर की मैंने बताया था लास्ट वीडियो में कि सत्ताईस तारीख तक आ जाएगा। तो सत्ताईस को नहीं आया, लेकिन आज पूरा चांसेस है आने का, मीन्स अट्ठाईस को। तो आज अगर नहीं आता है तो मीन्स मंडे को कंफर्म है आ जाएगा, क्योंकि मैंने कॉल किया था कल तो उन्होंने बतलाया था कि ये प्रोसेस चल रहा है तो बहुत जल्द रिलीज कर दिया जाएगा। तो Jharkhand स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में अब हम लोग बात करते हैं कि Jssc je का जो एग्जामिनेशन हुआ है तो उसका सबसे बेस्ट डिपार्टमेंट इसमें कौन सा है, RCD, WRD, PHED, urban development. तो उम्मीद है इसका प्रेफरेंस मैंने पहले ही आप लोगों को बतला दिया था कि कौन सा प्रेफरेंस बे, बेटर रहेगा। तो आप लोगों ने जो डाला होगा आरसीडी सबसे पहले, इसके बाद urban development and housing department, then PHED डाला होगा, देन डब्ल्यूआरडी। तो सबसे पहले आपको बता दें कि कोई भी डिपार्टमेंट ख़राब नहीं है, अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो सारा डिपार्टमेंट्स बेस्ट है। तब भी मैं आपको बतला देता हूँ कि किस पर्पस के लिए कौन सा डिपार्टमेंट बेस्ट है। अगर आप डिप्लोमा किए हैं, सिर्फ डिप्लोमा किए हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट डिपार्टमेंट आरसीडी है, then urban development and housing department, then public health engineering जिसमें कि ड्रिंकिंग वाटर एंड सैनिटेशन की वैकेंसीज आई हुई है, और then W R D water resource department. तो डब्ल्यू आर डी में वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट में जो माइनर इरिगेशन डिपार्टमेंट है एंड इरिगेशन डिपार्टमेंट वो दोनों आ जाता है। तो डिप्लोमा वाले के लिए सबसे बेस्ट कौन सा है, आरसीडी है, इसके बाद फिर W R D sorry R C D है, इसके बाद urban development and housing department, then public health engineering department जो कि ड्रिंकिंग वाटर एंड सैनिटेशन है, और सबसे लास्ट में डब्ल्यू आर डी। अगर आप डिप्लोमा किए तो।
अगर आप बीटेक किए हैं और आप जेई के पोस्ट पे सिलेक्ट होते हैं JSSC JE पे, तो सबसे बेस्ट। और आप अगर जेई ही रहना चाहते हैं, आगे प्रिपरेशन नहीं करना चाहते, तो डिप्लोमा वाले के लिए जो प्रेफरेंस मैंने बतलाया बेस्ट होगा, वही इसके लिए भी बेस्ट होगा। RCD, urban development, PHED and इसके बाद WRD। हाँ, अगर आप बीटेक किए हैं और इसके बाद फिर से आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं कि नहीं हम सिविल सर्विसेज का करेंगे या फिर engineering services का करेंगे या फिर स्टेट AE का करेंगे, असिस्टेंट इंजीनियर का करेंगे, तो सबसे बेस्ट department आपको पढ़ने के लिए नेक्स्ट स्ट्रेटेजी के लिए, फ्यूचर के लिए जो आपको कैरियर असिस्टेंट इंजीनियर के फॉर्म में चाहिए तो WRD ज़्यादा बेटर रहेगा फर्स्ट प्रेफरेंस में, अगर आपको आगे कुछ करना है तो WRD। इसके बाद अगर आपको कुछ नहीं करना है तो RCD। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि कौन सा department बेस्ट है। अगर आपको WRD नहीं मिलता है और फिर भी आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो PHED भी एक तरीके से ठीक है, इसमें भी बहुत ज़्यादा वर्कलोड नहीं है। सबसे ज़्यादा वर्कलोड अभी जो है वो UDHD में है, urban development and housing department में, और RCD में तो हमेशा वर्कलोड रहता है, लेकिन इस इसमें जो वर्क है वो बहुत स्लो प्रोसेस चलता है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कौन सा प्रेफरेंस सही रहेगा और कौन सा एम के लिए कौन सा department सही रहेगा। तो आपको बता दें कि अगर आपका सिलेक्शन होता है तो कोई भी department ख़राब नहीं है, लेकिन अगर आप फ्यूचर अपना कैरियर के लिए सोचते हैं तो मैंने आपको उसके अकॉर्डिंग बतला दिया है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो। रिजल्ट दिसंबर में आएगा और आंसर की बहुत जल्द रिलीज किया जाएगा, हो सकता है आज दे दे या फिर मंडे को कंफर्म दे दिया जाएगा।